देखिए अगला सवाल कह रहा है कि the greatest acceleration और deceleration to that train A, a train may have is A. अब ट्रेन को एक स्टेशन से चल के दूसरे स्टेशन पे जाना है और मैक्सिमम acceleration भी ए है और रिटार्डेशन भी ए है। ऑब्वियसली उसको रेस्ट से स्टार्ट करना है, एक्सेलरेट करना है, मैक्सिमम वेलोसिटी पे पहुँचना है, फिर ब्रेक लगाना है और ब्रेक लगाने के बाद में उसको रुकना है। ठीक है, देखिए इस पूरी जर्नी को अगर हम एक वीटी डायग्राम पे देखें, वेलोसिटी टाइम डायग्राम पे देखें, तो आपको पूरी बात समझ में आएगी। देखिए ड्यूरिंग acceleration इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी। मान लीजिए acceleration के बाद उसको मन का मन क्या कुछ देर में कांस्टेंट वेलोसिटी से चलूं तो वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी और फिर रिटार्डेशन के बाद वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। अब देखिए हम चाहते हैं टाइम को मिनिमाइज करना, हम चाहते हैं ये बेस कम से कम हो, टाइम को मिनिमाइज करना। अगर टाइम को मिनिमाइज करना है तो हम ये चाहेंगे ग्राफ ये खूब ऊँचा हो, क्योंकि जितना ऊँचा होगा उतना बेस कम होगा। इसका रीजन ये है कि इसका जो एरिया है वो फिक्स्ड है, वो फिक्स है क्योंकि इसका एरिया डिस्प्लेसमेंट होता है और डिस्प्लेसमेंट फिक्स्ड है डी। तो ऐसे में जितना ग्राफ हम ऊँचा रखेंगे उतना ये बेस कम होगा। ओके, इसलिए अब इसको ऊँचा रखने के लिए क्या है, इन लाइनों का स्लोप मैक्सिमम हो, और स्लोप मैक्सिमम मतलब ये मैक्सिमम acceleration से ही स्टार्ट करें, क्योंकि स्लोप ही यहाँ पे acceleration है, तो ये मैक्सिमम acceleration से ही चले और मैक्सिमम रिटार्डेशन से ही उतरे। तो ये जो acceleration है वो तो ए ही होना चाहिए, रिटार्डेशन भी ए होना चाहिए। ओके, ये दोनों स्लोप सेम होने चाहिए। अब देखिए ऐसे अगर मान लीजिए ऐसा होता कि acceleration से चले और ए acceleration से ही रिटार्ड हो, लेकिन बीच में हमने माना है कुछ यूनिफॉर्म पीरियड, अगर ये छोटा कर दें, अगर यूनिफॉर्म पीरियड छोटा कर दें ये और देर तक एक्सेलरेट हो और यूनिफॉर्म पीरियड छोटा हो, तो देखिए ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा और टाइम और कम होगा। समझ में आ रही बात? तो जितनी कम देर वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से चलता है, आ, ग्राफ और ऊँचा जाएगा और बेस उतना कम होगा। इसका मतलब है कि करना ये चाहिए कि यूनिफॉर्म मोशन का पीरियड होना ही नहीं चाहिए, वेलोसिटी बढ़ती रहे और घटती रहे, वेलोसिटी बढ़ती रहे घट, इसी में सबसे कम टाइम लगेगा। इसका मतलब ए acceleration से एक्सेलरेट होती रहे और ऑब्वियसली बिल्कुल मिडिल पॉइंट पे जाके, मिडिल टाइम पे जाके वो रिटार्ड होना शुरू कर जाए और ए acceleration से रिटार्ड हो और वो उसकी वेलोसिटी फिर जीरो हो जाएगी अपने आप। तो मोशन कुछ ऐसा है कि डी आधी डिस्टेंस तक कि ग्राफ बिल्कुल सिमेट्रिकल है। देखिए ग्राफ ऐसा बनेगा, बिल्कुल क्या बनेगा जी, ये हॉरिजॉन्टल एक्सेस, ये वर्टिकल एक्सेस, तो परफेक्ट ऐसा सिमेट्रिकल ग्राफ बनेगा। और यही है मिनिमम टाइम।
पूछा गया गया है मिनिमम टाइम ही चाहिए, मिनिमम टाइम ही चाहिए, तो ये टी निकालना है। ओके, और हमें पता है इसका जो एरिया है वो डी के बराबर है, बेस टी है। अब आप देखिए ये हाइट निकाल लेते हैं। हमें acceleration दिया हुआ है, द ग्रेटेस्ट acceleration. ओके, देखिए ये टाइम ऑब्वियसली कितना हो गया, ये टाइम हो गया टी बाई टू, और अगर ये टी बाई टू है, ए acceleration है, तो टी बाई टू टाइम के बाद में जो वेलोसिटी होती है वो होती है वी टी, वी टी मतलब सॉरी ए टी, ए टी मतलब ए टी बाई टू। तो ये हाइट जो हो गई वो हो गई ए टी बाई टू। अब आपको बेस पता है, हाइट पता है, आप ऑब्वियसली इसका एरिया निकाल सकते हैं। वो, वो एरिया कितना हो जाएगा, एरिया हो जाएगा डी के बराबर, और वो हो जाएगा half base T and height A T by two. So clearly यहाँ पे दिख रहा है आपको कि जो आंसर आएगा वो आएगा हमारे पास डी। ओके,